आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
The hormones which respond to membrane bound receptor और extracellular receptors are. पूछा गया है कि कौन से hormones जो हैं वो मेम्ब्रेन बाउंड receptor या फिर extracellular receptor हिसाब से काम करते हैं। तो ये मेम्ब्रेन बाउंड receptor या फिर extracellular receptor ऐसे receptor होते हैं जो कि ट्रांस मेम्ब्रेन में पाए जाते हैं और इनका मेन काम रहता है ट्रांसलोकेट करना। किसको? तो मेजरली जो यहाँ पे सब्सटेंसेस या फिर आयंस पाए जाते हैं या फिर hormones भी हम लोग कह सकते हैं। तो जो भी यहाँ पे पाए जाते हैं उनको यहाँ पे ट्रांसफर करना अकॉर्डिंगली मेम्ब्रेन के अंदर या फिर बाहर, उसी प्रोसेस को या फिर उसी चैनल्स को यहाँ पे ट्रांस मेम्ब्रेन receptor या फिर extracellular जो कि सेल के बाहर के चैनल्स होते हैं जहाँ पे ये पाए जाते हैं उन्हें कहा जाता है। तो बेसिकली देखते हैं कि ऐसे कौन से receptors होते हैं। तो फर्स्ट है जो कि एलएच, एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरोन और थायरॉक्सिन बोला गया है। तो बेसिकली अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे एलएच जो है ये बेसिकली क्या करता है, ये ल्यूटेनाइजिंग हार्मोन हिसाब से काम करता है और ये जो स्टेरॉयड hormones होते हैं उन स्टेरॉयड hormones को ये चैनल बना के प्रोवाइड करता है, जैसे कि कोई टेस्टोस्टेरॉन होता है या फिर हम कह सकते हैं कि फीमेल में जो एस्ट्रोजन होता है उसे भी ये लोग क्या करते हैं कि चैनल के थ्रू पास ऑन करते हैं। नेक्स्ट है जो कि एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरॉन बोला गया है और ये भी क्या करते हैं कि सेक्स स्टेरॉयड hormones होते हैं जो कि चैनल प्रोवाइड करते हैं सेक्सुअल कैरेक्टर्स का और इन्हीं कैरेक्टर्स को या फिर जो सेक्सुअल मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है इन्वॉल्व करने के लिए वुमेन में ये काम आते हैं एज अ extracellular या फिर मेम्ब्रेन बाउंड receptor. वहीं नेक्स्ट है थायरॉक्सिन। थायरॉक्सिन जो है ये थायराइड ग्लैंड से रिलीज होता है और ये भी एक ऐसा हार्मोन है जो कि ट्रिगर आउट करते हैं चैनल्स को, जिससे कि पास ऑन या फिर पास डाउन एलिमेंट्स हो पाते हैं। इसलिए हम कह सकते हैं कि फर्स्ट ऑप्शन जो है यही बिल्कुल करेक्ट है अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन। वहीं नेक्स्ट अगर देखा जाए तो एल्डोस्टेरॉन जो है ये एक हार्मोन है जो कि बेसिकली सिग्नल्स प्रोवाइड करते हैं या फिर एक्ट करने में हेल्प करते हैं। टेस्टोस्टेरॉन भी एक्ट करता है क्योंकि ये एक हार्मोन है और ये दोनों भी हार्मोन है जो कि ओवरी में एक्ट करते हैं। वहीं नेक्स्ट अगर बात करें तो ग्लूकागॉन जो है ये शुगर स्टिमुलेट करता है और ये कोई चैनल receptor नहीं है और उसी की तरह से इंसुलिन भी कोई चैनल receptor नहीं है। तो जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन और उसी को हम यहाँ पे टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।